ग्यान द टेजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि मीथून राशी वाले को अपा धन संपत्ती पाने के लिए 19 आक्टूबर मतलब दिपावली की रात क्या करना चीए तोटका है बेसिकली और मंत्र भी है दोनों हम आपको बताने ये बताएंगे देखिय कि हमारे हिंदू धर्म में मालक्ष्मी को धन की देवी और कुबीर भगवान को धन के देवता बताए गया है इन दोनों की पूजा के साथ साथ आप अपने राशी की देवता की पूजा गया वितुल राशी वाले हम आपके लिए बता रहें देखे आज धन की जुरो सभी को है धन प्राप्ति के लिए सभी प्रयास करते हैं विकर्म, भाग्य और इश्वर किर्पा द्वारा पैसा पाना चाहते हैं जो तिस सास में कुछ उपाय बताए गए हैं जो राशी के अनुसर धन की प्राप्ति कराने में साहिक है तो हम मिथुन राशी का बता देते हैं आपको मिथुन राशी वाले जो जातक हैं यदि आप धन की कमी से जूज रहे हैं तो लक्ष्मी गनेश पूजन करते समय दक्षिना वर्ति संक्री की पूजा करके उसे अपने धन अस्थान पर रखे हैं यदि आप कंड से परिशान है तो लक्ष्मी पूजन के बाद गनेश जी की प्रतिमा को हल्दी की माला बनाए इससे आपकी परिशानी समाप्त हो जाएगी और तीसरा जो अचुक उपाए है वह एक इस फटिक या कमल गटिक की माला से आप मंत्र का जाप करें और मंत्र है ओम क्लिम एम सह ओम क्लिम एम सह यह मंत्र है तो धन्यवाद आप हमारी चैनल पर सब्सक्राइब करें अपने कमेंट देशिए और यह टोटका बिल्कुल अपना है मिथुन्राशिवाले यह बैकफायर नहीं होगा धन्यवाद